Hello guys, कैसे हो? I hope सब मस्त हो और मैं भी मस्त हूँ। और फिर हाजिर हूँ मैं आप लोगों के सामने और एक नया वीडियो लेके। तो आज जाएंगे घूमने के लिए थोड़ा और एक बाहर, तो चलो बाहर चलते हैं घूमने के लिए और दिखाते हैं आप लोगों को थोड़ा पहाड़ी के ऊपर। आज भी जाएंगे क्योंकि आज संडे है, थोड़ा छुट्टी भी है। शायद आज वीडियो अपलोड नहीं कर पाएंगे, फिर कल या परसों कर लेंगे। और अभी ये देखो हम सारे फ्रेंड मिलके घूमने जा रहे हैं और चल रहा है पहाड़ी के ऊपर। चढ़ते चढ़ते थक गया और हम मेरा पीछे देख रहे हो ये सारे फ्रेंड है और फ्रेंड का फैमिली है, सब मिलके हम चलो चलते हैं और आगे। एक्चुअली नागालैंड के बारे में आप लोगों को जितना बताए उतना ही कम है। नागालैंड इतना अच्छा जगह है आप सोच भी नहीं सकते हो। मतलब ये जो नेचुरल ब्यूटी है ना, बहुत अच्छा। आप गांव में, कोई भी गांव में जाओगे इतना अच्छा मिलेगा आपको, और इतना हरा भरा और एकदम मस्त, बहुत अच्छा जगह है। देखो कितना अच्छा व्यू है आकाश की तरफ। और ये देखो लकड़ी का मकान बनाया इन लोगों ने, ऐसे टेम्पोररी रहने के लिए शायद, ठीक है। और यह बाहर एक मकान बना रहा है। इन लोगों को मकान बनाने का स्टाइल थोड़ा देख लो, मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। और यहाँ पे देखिए ये टाइल्स वगैरह यहाँ पे डैम लगा रखा है। और पहाड़ी चढ़ते चढ़ते मैं भी थक गया ऊंचाई में। और इधर ये देखो पूरे रूम है और यहाँ पे जाना है हमें, उस पहाड़ी के ऊपर जाएंगे हम। और सब चल रहा है तो चलो चलते हैं। देखो ये है दीवार में इन लोगों ने कितना अच्छा डिज़ाइन बनाया, मतलब बहुत अच्छा लग रहा है। दीवार है, ऊपर मिट्टी है और मकान बना है, इसी के लिए दीवार बना रखा है इन लोगों ने। यहाँ पे देखो ये पहाड़ है और जंगल, ये पहाड़ी के ऊपर हर सारे घर है। ये पीछे मेरा मकान देख रहा है एक पीछे, और इधर हम अभी ऊपर जाएंगे। और ये सारे मकान है, देख लो बन रहा है धीरे धीरे नया नया मकान, जितना ऊपर जा रहा है उतना ही मकान बन रहा है। और हमने गलत रास्ता में आ गए, यहाँ पे हमारा रास्ता खत्म हो गया और सारे वापस आ रहे हैं। हमने गलत रास्ता में आ गए, जाना है हमें उधर से और हमें पता नहीं हमारा गाइड जो है मेड इन कश्मीर वो हमें उल्टा लेके आ गया। ये देखो अभी सारे वापस आ रहे हैं और खेत के बीच में से जाके हम शॉर्टकट मारेंगे क्योंकि हम पीछे से ज़्यादा आ गए हैं। और ये देखो धान का मेड़ी के मेड़ी के ऊपर से जाना पड़ रहा है। और ये दो साइड में पानी है क्योंकि रात को बारिश हुआ है। और यहाँ पे देखो ये शॉर्टकट जा रहा है, हम इधर से इधर, ठीक है। ये पहाड़ी के ऊपर देखो मकान भी है, ये पहाड़ी के ऊपर देखो ये जो स्टेप है ना, इस स्टेप में धान बनता है इधर, मतलब धान लगाता है इन लोग एक के बाद एक स्टेप में। और अभी बारिश शुरू होगा ना, कुछ दिन के बाद इन लोग धान लगाएगा इसी स्टेप में।
ये अभी स्टेप सीढ़ी बाई सीढ़ी जैसा होता है, वैसे स्टेप बाय स्टेप इसमें चढ़ना पड़ता है। और हम भी अभी इजी देखो ये ऊंचा है, अभी हम चढ़ेंगे। ये ओ और ये हम बीच में धान का खेत से बीच से चल रहा है। और ये जो सारे खेत देख रहे हो, ये खेत एक्चुअली एक ही फसल होता है यहाँ पे, पूरे साल में एक ही फसल होता है। अभी कुछ दिन के बाद बारिश का मौसम शुरू हो जाएगा तो यहाँ पे इन लोगों ने धान लगाएगा। और ये ऊपर से पहाड़ी से पानी आएगा तो इसी धान के खेत से एक खेत से दूसरा खेत, दूसरा खेत से तीसरा खेत, ऊपर से धान के खेत से खेत से ही नीचे आएगा ये पानी और नीचे जाते ही जाएगा जितना डाउन में जाएगा ये पानी। और आप लोगों को बताया था ये धान का खेती खेती में मतलब इन लोगों का कोई भी खेती के बीच बीच में छोटा सा ये एक रूम रहता है, घर रहता है, इसमें कुछ सामान वगैरह रहता है। क्या रहता है मैं भी नज़दीक जाके नहीं देखा, तो चलो दिखाते हैं आप लोगों को और देखते हैं। अच्छा, यहाँ पे इन लोग चाय वगैरह बनाता है और छोटा सा ये बना रखा है इन लोगों ने लकड़ी पे, मतलब काम करते करते थक जाए तो यहाँ पे चाय वगैरह बनाता है इसमें। और हमारा सारे पार्टी देखो ये ऊपर चढ़ रहा है स्टेप बाय स्टेप। और यहाँ पे देखिए ये जो खेत है, छोटा छोटा खेत, मतलब दस हाथ आठ हाथ होगा, इसमें लहसुन लगाया है इन लोग, देसी लहसुन ऑर्गेनिक है, इसमें कोई खाद वगैरह नहीं डलता है। और इन लोग चल रहा है, एक को चक्कर आ गया था इसी के लिए यहाँ पे होल्ड हो गया था, अभी फिर चल रहा है धीरे धीरे। देखो उधर भी बहुत सारे डाउन है, इधर बहुत डाउन है। और यहाँ पे छोटा सा एक ऊंचाई है, यहाँ पे मुश्किल से बीस हाथ भी नहीं होगा डायने बाएं। और ये देखो डायने फिर कितना खाद है, इतना खाद। यहाँ पूरे पहाड़ी पहाड़ी है ये नागालैंड में, तकरीबन कहीं पे प्लेन एरिया मिलना बहुत मुश्किल है। और यहाँ से देखो ये पूरे पहाड़ी, और कल रात को बर्फ़ भी गिरे है नागालैंड में, पहली बार स्नोफॉल हुआ है। और अभी देखो ये चल रहा है पहाड़ी के ऊपर, चढ़ते जा रहा है, हम चढ़ते जा रहा है। इन लोग देखो कितना ऊंचाई पे चढ़ गया। और ये चलो चलते पूरे सीधा पहाड़ी दिख रहा है, कितना ऊंचाई। अभी हम जहाँ से आया था ना ये नीचे, ये देखिए अभी नीचे आप लोगों को दिखाता हूँ। इस टीना का घर को आप थोड़ी देर पहले मैंने दिखाया था, और इस नीचे से हम आया था इस ऊपर तक। अभी फिर जाना भी है इसी रास्ते पे। और कितना अच्छा व्यू है देख लो, कितना अच्छा व्यू।
और ये देखो हमारा जितना पार्टनर है सारे थक गया और बैठा है बड़े बड़े पत्थर के ऊपर। अभी हमने रेस्ट कर लिया, अभी हमने रेस्ट कर लिया और इधर जाएंगे। उस दिन जो रिसर्च सेंटर में हम गए थे उस रोड पे हम मिलेंगे यहाँ से जाने के बाद। और चलो सारे चल दिए तो मैं भी चलता हूँ। हम उस दिन इस रोड में यहीं पे छोड़ दिया था और इस रोड से नहीं जाके हम जा रहे हैं अभी शॉर्टकट। ये देखो अभी चलो शॉर्टकट <laughs> और अभी बीचों बीच में शॉर्टकट मारे और इधर से हम शॉर्टकट जाएंगे क्योंकि उस साइड से जाएंगे तो थोड़ा घूम के बहुत जाना पड़ेगा। ये पहाड़ी एरिया में यही होता है, अगर आप थोड़ा मेहनत करोगे तो शॉर्टकट, मतलब शॉर्टकट जाओगे तो बहुत ज़्यादा मेहनत होगा, और अगर घूम घूम के जाओगे तो मेहनत कम होगा पर बहुत लेट होगा। तो ये चलो चलते हैं और आगे बढ़ाते हैं। तो ये बहुत डाउन में है और ये पूरा जंगल जंगल है। चलो इधर से चलते हैं। पर यह बहुत अच्छा लोकेशन है।
ये देखो नागालैंड का नहर का पेड़ है, ये नहर कहता है एक्चुअली।
अभी सर बताएँगे।
आप लोग अपना अपने एरिया में अगर ये फल किसी का घर में होता है तो इसका नाम ज़रूर बताइएगा। ये देखो बड़े वाला फल, बहुत सारे फल आए हैं इस पेड़ में। और अभी हमारा घूमना खत्म हो चुका है तकरीबन, और हमने कई पेड़ से आंवला भी तोड़े हैं। देखो आंवला, और आंवला खा भी रहे। और ये पीछे देखो सारे दोस्त लोग हैं। तो चलो आज चलते हैं और ब्लॉग यहीं पे समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।